सद्गुरु, इन दिनों बहुत से लोगों को थायराइड प्रॉब्लम्स हो रही हैं, hypothyroid या hyperthyroid. आयोडीन वाला नमक खाने के बावजूद थायराइड प्रॉब्लम्स आम हो गई हैं। इन प्रॉब्लम्स के बढ़ने की वजह क्या है? क्या ये भी डायबिटीज या हाइपरटेंशन की तरह स्ट्रेस रिलेटेड है? क्या हम हठ योग या क्रिया के अभ्यास से या ईशा योग केंद्र जैसे प्राण प्रतिष्ठित स्थान पर आकर इन हालातों में सुधार ला सकते हैं? इससे बाहर निकलने के लिए हम कौन सी चीजें कर सकते हैं?
I think a whole
बहुत से लोगों ने हठ योग के अभ्यास के जरिए से छुटकारा पाया है। किसी प्राण प्रतिष्ठित स्थान में होने से निश्चित रूप से फायदा होता है,
but this uh, pretty uh, pretty widespread
लेकिन ये थायराइड इम्बैलेंस काफी ज्यादा लोगों को होने लगा है। देखिए, हमें इसे समझना होगा। आप जिसे थायराइड कह रहे हैं, योग में हम इन ग्रंथियों को इस तरह से नहीं देखते, लेकिन मेडिकल दृष्टि से आप जिसे थायराइड कह रहे हैं वो आपके भीतर एक ऐसा सिक्रीशन या स्राव है जो आपके सिस्टम को कैलिब्रेट करता है हर रोज। ये तय करता है कि कितना पाचन होना चाहिए, कितनी ऊर्जा पैदा होनी चाहिए, कितना फैट पैदा होना चाहिए, कितनी मांसपेशी बननी चाहिए, हर चीज। ये आपकी शारीरिक संरचना को संतुलित करने की कोशिश करता है। आपके शरीर की संरचना आपकी मनोवैज्ञानिक संरचना से गहरा संबंध रखती है। आज आपको ये दिखाने के लिए पर्याप्त प्रमाण मौजूद हैं कि अगर आप यहां बैठकर पहाड़ के बारे में सोचते हैं तो आपकी ग्रंथियां एक तरह से काम करेंगी। अगर आप शेर के बारे में सोचते हैं तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी। अगर आप समुद्र के बारे में सोचते हैं तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी। अगर आप किसी आदमी या औरत के बारे में सोचते हैं तो ये किसी और तरीके से काम करेंगी। बस एक विचार और कुछ नहीं। पहाड़ से कोई संपर्क नहीं, शेर से कोई संपर्क नहीं, आदमी, औरत या समुद्र से कोई संपर्क नहीं। बस एक विचार ही ग्रंथियों के काम में उतार चढ़ाव ले आएगा। मैं कह रहा हूं कि ये सिस्टम इतना शानदार और सटीक है कि ये आपको अच्छी हालत में रखने के लिए हर चीज को संतुलित करने की कोशिश कर रहा है। आपके साथ समस्या ये है कि आपको एक बैलगाड़ी चाहिए, क्योंकि आप वो खोई हुई कड़ी हैं। आपको बैलगाड़ी चाहिए, लेकिन उन्होंने आपको एक शानदार अंतरिक्ष यान दे दिया।
हर छोटी से छोटी चीज तमामों चीजें करती हैं। अगर आप इसे बस छू लेते हैं तो बुम, सिस्टम में कई तरह की लहरें पैदा हो जाती हैं। अगर आप बस ऐसे देखते हैं और इस पेड़ के बारे में एक राय बना लेते हैं तो इसमें कई तरह के रासायनिक और दूसरे बदलाव आ जाएँगे। ग्रंथियों के काम करने का तरीका बदल जाएगा। आप जहां कहीं भी हो, मुंबई में हो, न्यूयॉर्क या लंदन में हो या जहां भी हो, जिन जगहों पर आप चल फिर रहे हैं बस उस परिस्थिति पर गौर कीजिए। शायद सामाजिक तौर पर आप उन चीजों के आदी हो गए हैं, लेकिन जिस तरह के माहौल में आप चल फिर रहे हैं उस पर गौर कीजिए। कितनी तरह की चीजें वहां हो रही हैं, उनमें से कुछ भी इस जीवन के लिए अनुकूल नहीं है। हो सकता है कि आपको इनकी आदत पड़ गई हो, शायद अब आप उन शहरों से बाहर न रह पाएं, वो एक अलग बात है। लेकिन वो जीवन जो आप हैं वो उस तरह का माहौल नहीं चाहता। तो आपके भीतर जो बहुत से बदलाव हो रहे हैं वो आपके हित में नहीं है। ग्रंथियों का ठीक से काम न करना तो बस एक नतीजा है।
A very highly calibrated function.
ग्रंथियों के बहुत ही परिष्कृत कार्यों में से एक चीज है थायराइड। ये आसानी से पता चल जाता है। सबसे पहले आपके शारीरिक और मनोवैज्ञानिक पैरामीटर सामान्य से थोड़े बदल जाते हैं गड़बड़ी की वजह से। और दूसरा आयाम उस गड़बड़ी का जो आपके भीतर से हो रही है, आपके खुद के मनोवैज्ञानिक पैटर्न। गड़बड़ी का एक और आयाम यह है कि आपके भीतर किस तरह का भोजन जा रहा है। आज आप ऐसी कोई चीज नहीं खा सकते जो रासायनिक तौर पर प्रदूषित ना हो। अगर आप काफी ऑर्गेनिक भोजन खा रहे हैं तो बस वो ऑर्गेनिक केमिकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं। हालात ऐसे हो गए हैं। कुछ ऐसा खाना बहुत मुश्किल है जो किसी जंगल में उगा हो और आप बस उसे तोड़कर खा सकें। ऐसा बहुत बहुत कम होता है। ऐसे लोगों का प्रतिशत न के बराबर है जो उस तरह की चीजें खा सकें। अब सब कुछ बाजार से आता है और बाजार में सब कुछ ज्यादा मात्रा से तय होता है, न कि क्वालिटी से। और ये भी इस देश में ये सारी चीजें अब खत्म हो गई हैं। मेरी दादी मां हर दिन वो सब्जी वाले, वो घर में टोकरी लेकर आते थे। सुबह सुबह ही उन्होंने खेत से सब्जी तोड़ी होगी और साढ़े सात आठ बजे तक वो हमारे दरवाजे पर होते थे। जब वो आते थे तो दादी मां सब्जियों को देखती थी। जब उन्हें खरीदना होता था तो वो सब्जी वाले को सब्जी छूने भी नहीं देती थी।
वही इसे तोड़कर लाए हैं। वो बिल्कुल ताजी हैं, लेकिन अगर उसे तराजू में रखना हो या उन्हें उसमें से एक, दो, तीन, चार करके चुनना हो तो वो उन्हें सब्जी को छूने नहीं देती थी। तुम मेरी सब्जियों को हाथ मत लगाओ।
This is not to
ऐसा बैक्टीरिया से बचने के लिए नहीं था। वो नहीं चाहती थी कि वो आदमी या औरत उन सब्जियों को छुए जिन्हें उनके बच्चे और नाती पोते खाएँगे। वो उन्हें खास तरह से छूती थी, उन्हें सहलाती थी बहुत प्यार के साथ, उन्हें हर तरह से देखती थी और फिर उन्हें काट कर बनाती थी। ये मत सोचिए कि अजीब बर्ताव है। अगर आपके जीवन में ये सारी चीजें मौजूद नहीं हैं तो आपको अपनी ग्रंथियों को ठीक रखने के लिए गोलियाँ खानी पड़ेंगी और गोली निगलने से इनमें संतुलन नहीं आने वाला। आप इसे दबा सकते हैं, आप इसे सही संतुलन में नहीं ला सकते, ये नहीं होगा, क्योंकि हर दिन ये अलग होता है, हर पल ये अलग होता है। ये एक कैलिब्रेशन है, एक बहुत सक्रिय कैलिब्रेशन होता रहता है। आप इसे मार देते हैं और बस एक गोली लेते हैं और किसी तरह काम चलाते हैं, यानी कि आप थोड़ी खराब मशीन हैं। इस खराबी के साथ मशीन की ये खराबी कई तरह से जाहिर होगी और आपको इसका पता तभी चलेगा जब आप इसे हद के पार ले जाएँगे। जब आप बहुत सीमित जीवन जीते हैं तो यह जाहिर नहीं होता। ये कुछ ऐसा है, देखिए, अगर आपकी कार का टायर पंचर है तो भी आप 20 किलोमीटर की रफ्तार से कार चलाकर घर जा सकते हैं। कुछ चीजें खराब होंगी, कुछ चीजें फट जाएँगी, लेकिन फिर भी आप कार चला सकते हैं। अगर आप 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर हैं और तब अगर टायर पंचर होता है तो आप जानते हैं कि आप सड़क से बाहर उड़ जाएँगे। तो बस यही बात है। अगर इन सब चीजों को ठीक से संभाला गया है, अब अगर आप अपने जीवन को एक काफी ज्यादा ऊँचे स्तर पर काम करने के लिए ले जाते हैं तो भी ये आराम से चलेगा। उस संतुलन को लाए बिना अगर आप अपने जीवन की गति बढ़ाते हैं तो ये डगमगाने लगेगा। आप अपने आसपास हर दिन ऐसा होते देखते होंगे। तो अपने जीवन में उतनी लागत लगाने के लिए, खैर, आप अपने शहर को छोड़कर जंगल में रहने नहीं जा सकते, आप अपने माहौल को छोड़कर दूर नहीं जा सकते। आपको कम से कम खुद को इतना सक्षम बनाना होगा कि उन चीजों का आप पर ज्यादा असर ना हो। वैसे भी इनका असर तो होगा, लेकिन सवाल है कि कितना कितना असर होगा। कम से कम अपने घर में अपने आसपास कुछ पौधे लगाइए। अगर खुली जगह ना हो तो अपने कमरे में ही लगा लीजिए। हो सकता है कि यह थोड़ा अजीब लगे। आधी छत को खोल दीजिए। अरे लेकिन सद्‌गुरु, ऊपर एक और मंजिल है। ठीक है, एक दीवार हटा दीजिए ताकि आपको थोड़ी सूरज की रोशनी मिले। हाँ, ऐसा ना हो कि घर हर तरफ से बंद हो और हर समय बस एक एसी बर्र करता रहे। यह भी एक चीज है। आपके आसपास मौजूद ध्वनियों की गूंज इस शरीर को पूरी तरह से झकझोर रही है, हर समय बर्र। खासकर जब मैं देश से बाहर होता हूं, खासकर अमेरिका में, यूरोप में भी वहां थोड़ा बेहतर है, लेकिन अमेरिका में हर समय कुछ न कुछ गूंजता रहता है। हम्म, हर समय जब मैं यहां आता हूं तो लगता है
You know?
बस बिल्कुल शांत, जो आपको जीवंत बनाता है। जब हर चीज गूंजती रहती है तो आप बस पुफ। ज्यादातर लोग इसके प्रति जागरूक नहीं हैं, लेकिन ये उनके साथ हो रहा है। उनके दिन में आठ घंटे सोने से ये साफ साबित होता है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि वो अपने प्राकृतिक वातावरण में नहीं रह रहे, वो सोकर खुद को सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहे हैं। तो खुद को बीमारी से बचाने के लिए, खुद को मानसिक रोगों से बचाने के लिए, खुद को हर तरह के असंतुलन से बचाने के लिए आप दिन में आठ दस घंटे की नींद लेते हैं, यानी आधा जीवन आप मरे पड़े रहते हैं। मौत हमेशा एक आसान हल होती है, लेकिन हमें ऐसा हल नहीं चाहिए। हम जीवन के हल को खोज रहे हैं, अंत के हल को नहीं। किसी चीज का अंत करना उसका हल होता है, है ना?
Hmm?
हल है या नहीं? हल है, लेकिन हमें वैसा हल नहीं चाहिए। हम यहीं रहना चाहते हैं, जिंदा और पूरे हल के साथ। तो अगर ऐसा होना है तो आप, शायद आप थोड़े अजीब लगें, मुझे भी आप अजीब लगेंगे, लेकिन आप जहां सोते हैं वहां कुछ पौधे लगाकर रख सकते हैं। जब आप चलते हैं तो आपको इंसानों के अलावा दूसरे जीवनों के प्रति हमेशा जागरूक रहना चाहिए। ज्यादातर लोग इंसानों के प्रति ही जागरूक नहीं होते, तो मैं आपको याद दिला रहा हूं, आपको हर उस चीज के प्रति जागरूक रहना होगा जो जीवित है। एक पेड़, एक पौधा, एक घास का तिनका, एक कूदता हुआ टिड्डा, और आपके पास से गुजरने वाले वो लोग जिन्हें आप पसंद नहीं करते। हर तरह की चीजें, हर चीज के प्रति आपको जिंदा होना चाहिए। वो ये बोलने की जरूरत नहीं है, ओ मुझे इस पेड़ से प्यार है। आपको पेड़ से प्यार करने की जरूरत नहीं है,
You
आपको उससे पोषण लेना होगा। जीने का केवल यही तरीका है। आप पसंद करें या ना करें, वो अभी आपको पोषण दे रहा है। अगर आप ये सचेतन होकर करते हैं तो हर चीजें बेहतर काम करेंगी। अपने आसपास की हर चीज के प्रति जीवंत होना, बिना किसी भेदभाव के। ऐसी साधारण चीज आपके थायराइड की समस्या को संतुलित कर सकती है।
Of course.
बेशक सुबह हठ योग तो है ही, क्रियाएं भी हैं, ये सभी चीजें निश्चित रूप से मदद करेंगी और शक्तिशाली रूप से प्राण प्रतिष्ठित स्थान भी हैं।
कई चीजें हैं। एक मुख्य कारण यह है कि इंसान कम और कम सक्रिय होते जा रहे हैं जैसे जैसे तकनीक का विकास हो रहा है। एक दिन में औसतन एक औसत इंसान
How much activity, physical activity?
पिछली पीढ़ियों के लोग कितनी ज्यादा शारीरिक मेहनत किया करते थे और अभी हम सब जितनी शारीरिक मेहनत कर रहे हैं वो बहुत ही कम है। इतने कम स्तर की सक्रियता के साथ सिस्टम में संतुलन रखना मुश्किल है। तो थोड़ा सा असंतुलन होने पर आप जाकर बिस्तर पर मत लेटिए। अगर आप थोड़ा असंतुलन महसूस कर रहे हैं तो आपको ढेर सारे काम में कूद पड़ना चाहिए। जहां भी जोश और उत्साह के साथ कोई काम चल रहा हो, आपको उस काम में कूद पड़ना चाहिए और उससे ज्यादा और ज्यादा कीजिए। अगर आप बीमार महसूस कर रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा काम कीजिए, वाकई, क्योंकि जिस पल आप पीछे हटते हैं आप बीमारी को मजबूत बनाते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा बीमार हैं तो वो अलग बात है, वरना आपको हम असल में ग्रंथियों की कई तरह की गड़बड़ियों की बात कर रहे हैं। शरीर से काम लेना एक आसान समाधान है। शरीर से काम लेना यानी जो लोग न्यूयॉर्क में रहते हैं, मैं आपको बता रहा हूं, काम लेने का मतलब यह नहीं कि आपके पास कलाई पर वो हेल्थ बैंड है।
Ten steps, twelve steps.
ऐसा मत कीजिए। ये शरीर से काम लेने का तरीका नहीं है। ऐसा करने से बीमार पड़ने की संभावना ज्यादा है। बस यूं ही खुशी के साथ कुछ कीजिए, खुश और जिंदा रहिए। काम तो सिर्फ, अगर आप ये नहीं जानते कि यहां बैठे-बैठे पूरी तरह से जिंदा कैसे रहना है, तो जाकर कुछ खेलिए, कोई खेल खेलिए, बस यहां वहां दौड़िए, चलते समय टिड्डे की नकल कीजिए, कोशिश कीजिए, क्यों नहीं? आपने कभी किया नहीं? आपके साथ यही तो समस्या है। जब आप जाएंगे तो मैं देखना चाहता हूं कि चूंकि आप घास पर चलने जा रहे हैं, बेहतर होगा कि आप टिड्डे की तरह चलें। आप देखेंगे आपके अंदर कितनी जीवंतता आ जाएगी।
Essentially,
मूल रूप से आपकी बुनियादी समस्या यह है कि आप अपने जीवन के बारे में कुछ ज्यादा ही गंभीर हो गए हैं। तो हमें आपको दोबारा याद दिलाना होगा कि वैसे भी आप मर जाएंगे, तो इस बारे में इतना गंभीर मत होइए, क्योंकि इसे खत्म होने में समय नहीं लगेगा। आपको पकड़ ढीली करनी होगी। अगर अभी आप पकड़ ढीली कर देते हैं तो आखिरी सीन अलग हो सकता है, वरना लोग आपको देखेंगे। आपके साथ होने वाली ये बहुत बड़ी बात होगी, आपने पकड़ ढीली कर दी। अभी से अगर आप पकड़ ढीली कर दें तो आप देखेंगे कि आपका जीवन बहुत शानदार होगा।